Twenty feet by twenty feet house plan है। 400 square feet 400 square feet के अंदर house plan है। ये two B H K house plan design किया गया है 400 स्क्वायर फीट के अंदर। तो North facing house plan इस तरफ एंट्री है तो नॉर्थ इस तरफ दिखाया है, इस तरफ नॉर्थ है, इस तरफ साउथ, वेस्ट साइड इस तरफ है और इस तरफ ईस्ट साइड। तो ये वास्तु के ऊपर डिज़ाइन किया गया है। तो ये जो प्लॉट है, जो बिल्डअप एरिया है, इस तरफ ट्वेंटी फीट है और इस तरफ भी ट्वेंटी फीट है, ठीक है। तो इसका जो वॉल है, वॉल पहले ड्रॉ कर लेते हैं। यहीं पे आउटसाइड का जो वॉल है नाइन इंच का वॉल है और इनसाइड में जो वॉल बनेगा वो फाइव इंच का वॉल बनेगा। तो आउटसाइड में जितना वॉल है नाइन इंच का हो गया। अगर आपका टेन इंच का वॉल हो सकता है, टेन इंच का वॉल भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं आउटसाइड में। तो सारी चीज़ मैंने यहीं पे डिटेल्स शेयर करेंगे, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट से लेके कॉलम पोजीशन, फाउंडेशन, फुटिंग। तो एक कलर कर देने से आपको इजी समझ में आ जाएगा आसानी से। तो इनसाइड का वॉल फाइव इंच है। यहीं पे एक विंडो लगा देंगे। तो जित जो छोड़ रहा हूँ वहीं पे विंडो और वेंटिलेशन का प्रोविज़न आएगा।
यहीं पे एक छोटा सा विंडो लगाना है, तो बाहर से घर के अंदर से आप देख सकते हैं बाहर में कोई आया है क्या। तो यहीं पे जो विंडो है, विंडो का कलर मैं यहीं पे कलर कर दे रहा हूँ। यहीं पे विंडो आ जाएगा। यहीं पे एक वेंटिलेशन है टॉयलेट का, यहीं पे भी विंडो है और इस तरफ विंडो है और इस तरफ भी विंडो है। बेडरूम में देखिए दो विंडो प्रोवाइड किया, आपका पॉसिबल है तो दो कीजिएगा, नहीं तो सिंगल विंडो रख दीजिएगा। और ये बेडरूम में भी दो विंडो है, ठीक है। तो यहीं पे ये विंडो है, इधर विंडो है, इधर विंडो है, इधर वेंटिलेशन है, इधर विंडो है, विंडो है, विंडो, विंडो है, ठीक है। तो इस तरफ देखिए मेन डोर है, यहीं पे मेन डोर, यहीं पे बिल्डिंग का मेन डोर है। तो यहीं पे आपको लिविंग कम डाइनिंग हॉल मिल जाएगा। और इस तरफ जो दिशा है नॉर्थ वेस्ट और ये सा-, ये साउथ वेस्ट, और इस तरफ नौ साउथ ईस्ट और इस तरफ नॉर्थ ईस्ट, ये दिशा है। तो वास्तु के ऊपर डिजाइन किया है, तो देखिए जिधर जो होना चाहिए उधर मैंने प्रोवाइड कर दिया। यहीं पे डोर है और यहीं पे साउथ, साउथ वेस्ट में मास्टर बेडरूम है। यहीं पे मास्टर बेडरूम, मास्टर बेडरूम, यहीं पे भी एक बेडरूम है। और, और किचन साउथ ईस्ट में है, इसका डोर यहीं पे प्रोवाइड किया पे किचन और ये कॉमन टॉयलेट, एक ही टॉयलेट यहीं पे प्रोवाइड किया। तो ये छोटा सा प्लान है 400 स्क्वायर फीट के अंदर, बहुत ही छोटा है प्लान है। तो इसके अंदर मैक्सिमम जितना रूम बना सकते हैं उतना मैंने बना दिया। तो रूम का साइज थोड़ी सी छोटी छोटी होगा, तो देख लीजिए क्या क्या साइज यहीं पे मिलेगा। तो लिविंग रूम का इधर से इतना दूर तक मिल जाएगा, 9 फीट 1 इंच और इधर से इतना दूर तक मिल जाएगा ट्वेल्व फीट सिक्स इंच इस तरफ, इधर से इतना दूर तक। और ये बेडरूम का साइज नाइन फीट इस तरफ और नाइन फीट वन इंच इस तरफ मिल जाएगा। और ये बेडरूम का साइज थोड़ी सी छोटी है, bedroom four feet sorry eight feet इस तरफ है और नाइन फीट इस तरफ प्रोवाइड किया गया, ठीक है। और कॉमन टॉयलेट का साइज यहीं पे फोर फीट इस तरफ और फाइव फीट सेवन इंच इस तरफ है। और किचन का size five feet eight inch इधर इस तरफ है और इस तरफ फाइव फीट सेवन इंच। तो किचन भी थोड़ा छोटा है। और एक एक स्टेप का जो साइज है लेंथ थ्री फीट है, इस तरफ भी थ्री फीट है। तो यहीं पे कॉलम आएगा, तो कॉलम यहीं पे प्रोवाइड करना है। हम बॉक्स का ड्रा करते हैं, बॉक्स के अंदर आपको कॉलम प्रोवाइड करना है इस तरफ, इस तरफ, और इसका सीधा यहीं पे आएगा। तो विंडो का, विंडो को थोड़ा इधर कर देंगे और इस तरफ, इसका सीधा इस तरफ और इस तरफ आएगा। तो नंबर ऑफ कॉलम आ जाएगा one two three four five six seven eight nine. तो number of column nine, size nine inch by nine inch. अगर आपका टेन इंच का वॉल है तो ten inch by ten inch का कॉलम यहीं पे वाइट कर दीजिए। और इसका फाउंड फुटिंग साइज फुटिंग यहीं पे four feet by four feet रखिए और टेन इंच फुटिंग का थिकनेस रख दीजिए। तो इसका जो Construction कॉस्ट है, बिल्डिंग कॉस्ट, बिल्डिंग कॉस्ट यहीं पे आ जाएगा सिक्स लैक्स ग्राउंड फ्लोर में टोटल कंप्लीट के साथ। तो यहीं पे जो डोर विंडो का साइज है, देखिए मेन डोर यहीं पे फोर फीट है और डोर का जो हाइट होता है सेवन फीट, सभी का स्टैंडर्ड साइज है सेवन फीट, लेकिन विड्थ थोड़ा चेंज होता है। और बेडरूम में थ्री फीट है, ये बेडरूम में भी three feet by seven feet और टॉयलेट में two point five feet by seven feet और किचन में भी two point five feet by सेवन फीट और विंडो साइज डब्लू जितना बेडरूम में विंडो है, बेडरूम का window four feet into five feet रखना है। और किचन का window three feet into three feet और टॉयलेट का ventilation fourteen inch by fourteen inch provide करना है। और ये जो विंडो है, छोटा विंडो है, ये आप आ, ये आप three feet by four feet कर सकते हैं और इसका बेडरूम का जित, जितना साइज़ है वो रख दीजिए।